नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक और Motivational Story लेकर प्रस्तुत हूँ, जिसे सुनकर आपको बहुत ज़्यादा शांति मिलेगी, आपके मन को बहुत शांति मिलेगी। चलो आइए शुरू करते हैं स्टोरी। एक बार क्या होता है कि एक जगह कंपटीशन अनाउंस किया जाता है कि कि जिस जो पेंटर अपनी पेंटिंग सबसे अच्छी बनाएगा उसको लाखों करोड़ों का, यानी लाखों का करोड़ों का इनाम मिलेगा। तो इस तरह का, इस तरह की अनाउंसमेंट होती है, सारे उसमें हल्ला मच जाता है कि इस तरह का बहुत बड़ा कंपटीशन होने वाला है। तो आ, सब पेंटर्स जो पेंटिंग बनाने वाले होते हैं वो तैयार हो जाते हैं, हाँ कि हम लोग, हम भी जाएँगे पेंटिंग बनाने, हम भी जाएँगे। तो इस तरह क्या होता है, जब कंपटीशन होता है तो क्या होता है कि सब जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट पेंटर्स आ रहे होते हैं, मतलब उम्दा उम्दा पेंटर्स होते हैं जो इतनी सुंदर सुंदर पेंटिंग्स बनाते हैं। तो एक पेंटर वहाँ पर जैसे आ, कोई आ, जैसे आ, सूरज निकलते हुए की सनराइज की फोटो बना रहा है, कोई पहाड़ों की फोटो बना रहा है, जैसे हमें पहाड़ों में जाके कितना सुकून मिलता है, इस तरह की, मतलब शांति वाली, जैसे मतलब जहाँ देखकर जिसे मन खुश हो जाए, इस तरह की पेंटिंग्स। कोई बर्फ के पहाड़ों की बना रहा है, कोई वाइट बादल जैसे होते हैं उनकी फोटो बना रहा है, मतलब इस तरह इतनी सुंदर सुंदर पेंटिंग सबने बनाई होती हैं। तो जजेस क्या करते हैं, एक पेंटिंग को सेलेक्ट कर कर पहले ही वो पर्दे के पीछे रखवा देते हैं। तो अब मीडिया वाले भी पहुँच जाते हैं कि पता नहीं आज किसको लाखों करोड़ों का इनाम मिलेगा, कौन वो पेंटर होगा। तो क्या होता है कि आ, कुछ मीडिया वाले जो पर्दे के पीछे पेंटिंग रखी होती है ना, उसको देख लेते हैं और उस आर्ट गैलरी वाले से पूछते हैं कि ये पेंटिंग जो रखी है ये क्यों छूट तो नहीं गई कहीं? तो वो कहता है नहीं नहीं, ये वही पेंटिंग है जिसको आज इनाम मिलने वाला है। तो वो पेंटिंग देख के बड़े मतलब अजीब तरीके से मुस्कुराते हैं कि इस पेंटिंग को इनाम मिलेगा, इसमें तो ऐसा कुछ है भी नहीं। तो मुस्कुराते हुए आर्ट गैलरी वाला जवाब देता है, ये वही पेंटिंग है जिसको इनाम मिलेगा, ध्यान से देखो इसको। तो उस जिस पेंटर ने वो पेंटिंग बनाई होती है उस उसको बुलाया जाता है, उसको इनाम दिया जाता है लाखों करोड़ों का। तो सब पूछते हैं कि इस पेंटिंग में ऐसा क्या है जो इसे लाखों करोड़ों का इनाम मिल रहा है। तो उस पेंटिंग में क्या होता है, उस पेंटिंग में बाहर बिजली कड़क रही होती है, बारिश हो रही होती है और वहाँ एक छोटा सा घर दिखाई देता है, घर होता है और उसमें एक आदमी होता है खिड़की के पास, वो बाहर खुश होते हुए देख रहा होता है, बड़ा मुस्कुराते हुए ना बाहर बाहर देख रहा होता है। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमारे अंदर अगर शांति नहीं है, हमारा अगर इन, अंदर inner peace नहीं है, तो बाहर कुछ भी हो रहा हो, चाहे बाहर शांति है चाहे नहीं है, मतलब बाहर माहौल कैसा भी हो, अगर हमारे मन में शांति नहीं है तो हमें कहीं शांति नहीं मिलेगी। हम अगर हम अंदर से शांत नहीं है ना तो हमें किसी भी अच्छी जगह ले जाओ, हम कहीं पर भी शांत नहीं रहेंगे, मतलब कहीं पर भी हमारा मन नहीं लगेगा। इससे हमें यही यही शिक्षा मिलती है कि हमारे अंदर की शांति हमें सबसे ज़्यादा पहले इम्पोर्टेंस रखती है बजाय बाहर की। बाहर जो मर्जी हो रहा हो, हमारे मन की शांति ज़्यादा ज़रूरी है। तो आशा है दोस्तों आपको ये कहानी पसंद आएगी। जल्द ही मैं अगली Motivational Story लेकर आपके सामने आऊँ।